Hello students, I Dipendra welcome you all to Magnet Brains. Cengage mathematics के थ्रू जो आपकी IIT JEE mains और एडवांस की हम तैयारी कर रहे हैं, इसमें अभी हम सर्कल्स चैप्टर की बात कर रहे हैं। अभी हम टेंजेंट्स की बात कर रहे हैं स्पेसिफिकली, अगर मैं टॉपिक वाइज आपसे बात करूं। और आज टेंजेंट का हम कौन सा स्पेशल सिनेरियो पढ़ेंगे, आज हम देखेंगे कि सर किसी टेंजेंट की इक्वेशन बनाना या फिगर आउट करना या उस पर बेस्ड क्वेश्चंस करना किन सर्कमस्टांसेस में जब आपको किसी circle के उस circle के किसी External Point से वो टेंजेंट ड्रॉ की गई है, तो उस केस में टेंजेंट की इक्वेशन कैसे बनती है, उस पर क्या बेस्ड एप्लीकेशंस होते हैं, ये सारी बातें हम करेंगे। I hope आप जानते हो cengage mathematics की ये जो बुक है ये पांच पार्ट्स में डिवाइडेड है, मतलब बेसिकली पांच सब बुक्स हैं, you know coordinate geometry, calculus, vectors in three D, algebra और ट्रिग्नोमेट्री। ऐसे पांचों बुक्स हम एक एक करके करेंगे। अभी coordinate geometry आपके लिए कर रहे हैं और ये सारी चीज़ें हम आपके लिए करने वाले हैं एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। कुछ सब्सक्रिप्शन लेने को नहीं कह रहे हैं आपसे, कोई हिडन कॉस्ट नहीं है, यकीन करिए। ऐसा नहीं है कोई ट्रायल वर्जन होगा फिर पेड वर्जन होगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक अलग अलग बोर्ड्स, अलग अलग मीडियम्स और कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी। और आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स के लिए भी हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिखाई देगा गेट नोट्स, वहां क्लिक करके सीधे आते हैं पॉइंट पर। स्टूडेंट्स, कुछ स्टूडेंट्स की डिमांड रहती है कि सर हमें आप you know इस इन सारे वीडियोस का जो आप cengage mathematics for IIT JEE mains and advance पढ़ा रहे हैं, इसका एक प्लेलिस्ट बना के दे दीजिए। बिल्कुल इसका प्लेलिस्ट ऑलरेडी बना हुआ है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जब आप जाएंगे तो आपको वो प्लेलिस्ट का लिंक दिखाई देगा, cengage mathematics for IIT JEE mains and advance ऐसा लिखा हुआ रहेगा, उसे ज़रूर सेव करके रखिए। अब बात करते हैं इस पॉइंट की कि सर जहां पर मुझे किसी circle पर, देखो फंडा वही है, फंडा मेरा यकीन करो बार बार वही है। क्या सर कि आपके पास एक circle है, इस circle पर किसी External Point से लेट्स से आप टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हो, तो लेट्स से एक टेंजेंट तो ये बना दिया आपने, I hope आप समझ पा रहे हो, और एक टेंजेंट आपने कुछ ऐसी बना दी है लेट्स से ये। अब मेरा ये कहना है कि सर मान लेते हैं ये वो पॉइंट है एक External Point P, जहां से आपने ये दो एक्सटर्नल पॉइंट्स, मतलब एक External Point P से इस circle पर ये दो टेंजेंट्स आपने जो ड्रॉ किए। अब वो यही बात वापस कह रहा है, क्या इस टेंजेंट की इक्वेशन लिखी जा सकती है? देखो सिंपल सी बात, बहुत सिंपल सी बात, इस टेंजेंट की क्या खास बात है आप सोच के देखो सर। इससे पहले जो हमने लेक्चर पढ़ा था वहां पे हमने देखा था कि अगर मुझे टेंजेंट की स्लोप दे दी जाए तो मुझे बस वो y इंटरसेप्ट निकालना होता था, y is equals to m x plus alpha, और अल्फा की हम निकाल लेते थे वैल्यू कैसे, circle के सेंटर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस रेडियस के इक्वल रख देते थे, याद आ रहा है। तो इस बार उसने आपको स्लोप नहीं दी है, पर इस बार उसने पॉइंट दे दिया है। क्या पॉइंट दे दिया है कि सर ये जो टेंजेंट है ये किसी एक fixed point let's say x one comma y one से पास होती है। फिर वही बात स्टूडेंट्स, आपको इनडायरेक्टली डायरेक्टली करना वही है। circle की इक्वेशन होगी क्या, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c. Sir इसे देख के क्या समझ आता है, इसे देख के सबसे अच्छा काम जीवन का आप जो कर सकते हैं वो क्या, सर मुझे तो ये समझ आ जाता है कि circle का सेंटर जो होगा वो होगा minus g comma minus f. बहुत बढ़िया।
अब अगर मैं इस इस टेंजेंट की मान लो अभी फिलहाल ये जो External Point आपने ड्रॉ किए वो पी आर और let's say P T है, जो ऑफ कोर्स दो टेंजेंट्स में ड्रॉ कर पाऊंगा ना, क्योंकि एक यहां जा रही होगी एक यहां जा रही होगी। मैं थोड़ी देर के लिए मान लेता हूं कि सर हमारी जो टेंजेंट की इक्वेशन है वो है पी आर, तो मैं जानता हूं सर इसकी कोई ना कोई स्लोप रही होगी, तो आप इक्वेशन क्या लिखोगे, y minus y one is equal to m x minus x one. अब क्या आपको पता है क्या नहीं पता है? एक्स वन वाई वन पता है, एम नहीं पता है। आप समझ रहे हो, बहुत टफ नहीं है। क्यों नहीं है सर? अब बात समझो स्टूडेंट्स, क्योंकि सर फिर वही बात, circle के सेंटर के कोऑर्डिनेट्स है, रादर पूरी circle की इक्वेशन है तो circle की रेडियस नहीं निकाल सकते क्या सर? रेडियस का फॉर्मूला तो मैं जानता हूं क्या होता है सर, यहीं से निकाल लेंगे g square plus f square minus c. अब क्या करूं सर? अब आप मुझे बताओगे क्या क्या कर रहे हैं सर? मेरे पास पी आर लाइन की इक्वेशन है जो कि है circle की टेंजेंट, और अगर मैं circle के सेंटर से, ये बड़ी मजेदार सी प्रॉपर्टी है कि circle के सेंटर से अगर मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया इस टेंजेंट पर, तो क्या मैं वो परपेंडिकुलर लेंथ निकाल सकता हूँ? अननोन वेरिएबल कौन होगा उसमें? सिर्फ m, मतलब technically minus g comma minus f से इस स्ट्रेट लाइन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो आप निकालेंगे वो किसके इक्वल होगी सर? इसकी रेडियस के। फिर वही बात सर, उससे तो एक ही इक्वेशन आएगी, नहीं, उससे दो स्लोप मिलेंगी। क्यों? क्योंकि जब आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालोगे तो न्यूमरेटर में वहां मॉड लगाओगे, तो वो जो इक्वेशन बनेगी जिसमें m आपका वेरिएबल होगा उस पर मॉड लगाओगे, मॉड हटाओगे तो प्लस माइनस लग जाएगा और उससे आपको दो m मिल जाएंगे। तो एक तो आपके पीआर वाली लाइन का स्लोप होगा और एक पीटी वाली लाइन का स्लोप होगा। इतना आसान सा सिंपल सा कंसेप्ट है। अगेन मैं पूरा एल्जेब्रिकली आपको डिराइव करके नहीं देना चाह रहा हूं, मैं बस आपको मैकेनिज्म समझाना चाह रहा हूं कि देखो चीजें आसान है, बस अच्छे से अप्लाई करना, क्वेश्चंस हो जाएंगे। क्या आपको ये थॉट, ये प्रोसेस, ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर समझ आ रहा है? I hope अगर यहाँ तक चीजें क्लियर हैं तो जल्दी से देख लेते हैं वो आपको यही कहना चाह रहा है। अब उसने पूरा एल्जेब्रिकली सॉल्व कर दिया, which I never would want you to learn, क्योंकि एल्जेब्रिकली आप कंफ्यूज हो जाओगे। बेहतर है न्यूमेरिकली करो किसी क्वेश्चन के थ्रू, ताकि आप और अच्छे से समझ पाओ। But yes, it's a good idea always कि आप इन्हें एल्जेब्रिकली डेरिवेशन की टर्म्स में थ्योरी वाइज या थ्योरम वाइज चीजें जानते हो। वो क्या कह रहा है, ऑफकोर्स हम जानते हैं। जैसे इस बार उसने एक एग्जाम्पल ले लिया है ना, जैसे कि सर क्या एक circle है, let's say x square plus y square is equal to let's say वो टू की जगह मान लो ए स्क्वायर लिखा हुआ है। अब सर क्लियर सी बात है, मैं मान लेता हूँ कि इसकी जो स्लोप है, टेंजेंट है, उसकी ये स्लोप होगी m, तो उस केस में हम ये टेंजेंट की इक्वेशन लिखना चाहते हैं। मैं कहता हूँ हमने तो नहीं रटा है सर, हमने तो याद नहीं किया, मैं तो बना लूंगा, मैं तो क्वेश्चन देख के बना लूंगा बिल्कुल। पर ऑफकोर्स विद टाइम अगर आप प्रैक्टिस कर करके इसे याद कर लें तो ज़रूर कर लीजिएगा, ये थोड़ा जल्दी काम कर देगा आपका। बस ये स्टैंडर्ड केस तो एटलीस्ट याद रखना कि जब भी आपको ये वाला circle दिखे, कौन सा students, x square plus y square is equal to a square, तो इसकी टेंजेंट की इक्वेशन अगर स्लोप फॉर्म में पूछी जाए कि स्लोप आपको m दे दी जाए, तो आप स्लोप फॉर्म में सीधे सीधे इसकी इक्वेशन लिख दोगे y is equal to m x plus alpha times one plus m square. Alpha क्या है? वो इंटरसेप्ट। सर अगर मुझे स्लोप पता ना हो, मतलब इक्वेशन ना मैंने याद की हो तो, तो बिल्कुल चिंता की बात नहीं, हमारे पास तो अपने मेथड्स हैं। y is equal to m x plus alpha, और चीज़ें वही बात वापस circle के सेंटर से ड्रॉप की गई इस लाइन पर परपेंडिकुलर लेंथ रेडियस के इक्वल होगी और वहाँ से आप वापस यही चीज़ बना लेंगे, आप कर लेंगे, मेरा यकीन करिए। हमने हर एक कंसेप्ट को, हर एक पहलू को बहुत बारीकी में एक्सप्लोर किया है, मेरा यकीन करिए आपको आती हैं चीज़ें। तो क्या सर, तो या तो याद कर लीजिए और नहीं भी हो तो इसे समझने की कोशिश करिए। वो इन सारी बातों पर ही आपसे बात करना चाह रहे हैं और सीधे घुमा फिरा के वो कंक्लूड करना चाह रहे हैं कि आप क्वेश्चंस को मैकेनिज्म, मतलब वो मॉडस ऑपरेंडी की तरह समझ के करिए कि चीज़ें कैसे होती हैं। जैसे इस क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको थोड़ी क्लैरिटी देता हूँ। देखो वो कह रहा है find the equation of tangents to the circle. तो एक circle है, कहां से sir? Drawn from point P which is two comma three. Sir इस क्वेश्चन में क्या है, आप क्यों नहीं कर सकते ये क्वेश्चन? हम आपको याद है ना, हमें कोई फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं, हमें बेसिक कंसेप्ट पता हो कि चीज़ें कैसे रियलिटी में बिहेव करती हैं। कैसे सर? मतलब मेरा आपसे कहना है आप circle की इक्वेशन बनाओ, circle बना दो सर, circle है, मतलब ये आपको बस समझ अच्छा ऐसे आ जाए इसलिए मैं थोड़ा प्रॉपरली ड्रॉ कर रहा हूँ, वरना इसमें ज़्यादा कोई लोड लेने वाली बात है नहीं। ये क्या हो गई सर आपकी दोनों टेंजेंट्स, कोई दिक्कत तो नहीं भाई, मेरे ख्याल से तो नहीं होनी चाहिए, है ना। तो ये हो गई आपकी टेंजेंट्स, ठीक है सर। ये एक External Point है P जिसके कोऑर्डिनेट्स आप कह रहे हो सर टू कॉमा थ्री, बिल्कुल सही बात है। ये आपका circle है जिसकी इक्वेशन है ये। क्या circle को देखकर आप circle के सेंटर के कोऑर्डिनेट्स बता सकते हो सर? क्या पूछ रहे हो आप, ये तो यूं ही बता देंगे हम। बोलो भाई ये कितना हो जाएगा वन और ये कितना हो जाएगा माइनस टू, दिख रहा है क्या? तो सर circle के सेंटर के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे वन कॉमा माइनस टू। क्या यहीं से आप मेरी circle की you know radius निकालने में हेल्प करेंगे? बिल्कुल कर देंगे सर, कौन सी बड़ी बात है, अब तो हम सब जानते हैं। वन का स्क्वायर वन माइनस टू का स्क्वायर टू, मतलब टू का स्क्वायर टू, वो तो स्क्वायर है तो नेगेटिव पॉजिटिव कोई फर्क नहीं पड़ता। तो फोर प्लस वन कितना, फाइव, फाइव माइनस माइनस फोर है ना, फाइव माइनस माइनस फोर तो वो हो जाता है नाइन, नाइन का रूट थ्री। तो इसकी रेडियस जो मैं निकाल पा रहा हूं सर वो कितनी आती है, थ्री। कोई तकलीफ आपको यहां तक? क्या ये क्वेश्चन खत्म होता हुआ दिख रहा है सर? ये क्वेश्चन खत्म हो गया बस, मतलब ये भी आपको समझाने के लिए मैंने लिखा है, ऐसा मन में सोचना, ये बनाना नहीं है। आप सीधे सीधे जानते हो सर मेरे लिए क्या होगी equation y is equals to, मतलब मैं क्या बोलूंगा y minus y one, so y minus three is equals to m x minus x one, तो मैं क्या लिखूंगा x माइनस टू। आप इसे थोड़ा सिंप्लीफाई कर लीजिए, ये क्या हो जाएगी एम एक्स, वाई इधर आएगा तो माइनस वाई, ये ऑलरेडी माइनस टू एम है, है ना, और थ्री इधर आएगा तो plus three is equal to zero. मेरा बस आपसे ये पूछना है कि सर अगर मैं वन कॉमा माइनस टू से इस स्ट्रेट लाइन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालूं जो कि हमारे लिए अभी ये है, तो क्या मैं कहूँगा वो थ्री के इक्वल होगा? बस इतना सा करना है। क्या ये बहुत टफ, बहुत मुश्किल बात है? सर नहीं है, आप सीधे सीधे निकालो, आंसर आए, आएगा। तो निकालते भाई वन कॉमा माइनस टू से, सो वन इंटू एम कितना, m, minus two into minus one that's plus two, और ये कितना है minus two m plus three. इस पर आप ले लेते हो क्या mod, divided by m square plus one, तो under root over M square plus one. और ये किसके इक्वल होगा सर? ये इक्वल होगा किसके? रेडियस के, जो कि कितनी है? थ्री। सर एक छोटा सा काम कर लेते हैं, छोटा सा काम क्या कर लेते हैं सर, इसको उधर ले आते हैं, तो एम स्क्वायर प्लस वन इधर लाए तो ये कितना हो जाएगा, देखना ध्यान से, m minus two m minus m plus five, है ना, तो ये हो जाएगा फाइव माइनस एम। इसके ऊपर ऑफकोर्स मॉड लगा हुआ है, आप चाहें तो लगा लीजिए। और उस तरफ जब गया तो ये हो जाता है three times under root over one plus m square. अब आप मेरी एक छोटी सी बात पे गौर करिए स्टूडेंट्स, अगर मैं दोनों तरफ स्क्वायर कर दूं, by doing that I technically get rid of both. Both मतलब क्या, मुझे मॉड से भी मुक्ति मिल जाएगी और मुझे अंडर रूट से भी मुक्ति मिल जाएगी। और जैसे ही आप ऐसा करेंगे तो यहाँ लग जाएगा स्क्वायर और यहाँ लग जाएगा स्क्वायर, क्योंकि मॉड का square does not make any difference, कोई तकलीफ। I hope आपको रियलाइज हो रहा है। अब बनेगी एक क्वाड्रेटिक और यहाँ से मिलेंगी आपको m की दो वैल्यूज। बस इस तरीके से आप चीज़ें सॉल्व कर लेंगे। बिल्कुल सर, अगर मैंने यहाँ से सॉल्व किया तो क्या बन जा रहा है सर, ये बन जा रहा है twenty five plus m square minus ten m, ये कितना हो जा रहा है nine plus nine m square. I think चीज़ें सॉर्टेड हैं। बिल्कुल सर, इधर ले आओ या उधर ले जाओ, कोई भी बात डाइजेस्ट कर लो तो उधर लेके जाते हैं। तो nine m square minus m square कितना, एट एम स्क्वायर, है ना। ये उधर गए तो कितना हो जाएगा टेन एम, और सर नाइन में से ट्वेंटी फाइव सब्ट्रैक्ट किया, ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन मेरे लिए कितना होता है, आई थिंक सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटीन। क्या आपको दिख रहा है कि सर आप टू कॉमन ले सकते हो? I think मैं टू कॉमन ले सकता हूँ। जैसे ही टू कॉमन लिया तो देखो क्या दिखेगा सर, ये दिखेगा four m square plus five m minus eight is equal to zero. I think सही है क्या सर? अब दो बातें, एट इंटू फोर कितना, आई थिंक थर्टी टू। अब मुझे दो ऐसी टर्म्स चाहिए जिनका प्रोडक्ट कितना हो माइनस थर्टी टू और जिनका सम हो फाइव। ढूंढ सकते हैं क्या? कोशिश करते हैं। थर्टी टू के लिए मुझे क्या दिखता है, सिक्सटीन और टू भी तो दिखता है, पर बात नहीं बनती ना। जैसे मैं इसका फैक्टराइजेशन करता हूँ, देखो थर्टी टू मतलब टू की पावर फाइव, मैं ऐसे सोच लेता हूँ, मन में मैं ऐसे करता हूँ, थर्टी टू मतलब मेरे लिए क्या, टू की पावर फाइव। अब टू को ब्रेक करने की कोशिश करते हैं, टू को ब्रेक किया तो एक तो हो जाता है एट और फोर, बट एट और फोर का डिफरेंस या सम कहीं से कहीं तक फाइव नहीं बनाएगा। इसके अलावा एक और क्या बनेगा, सिक्सटीन और टू, तो सिक्सटीन और टू से भी बात नहीं बनेगी, फाइव तो नहीं आ रहा हो, कहीं से कहीं तक नहीं आ रहा है। इसके अलावा और क्या बना सकता हूँ सर, इसके अलावा आई थिंक थर्टी टू और वन से तो बात बननी नहीं है, तो मुश्किल लग रहा है, लग रहा है क्या? तो एक काम करते हैं सर, अगर बात नहीं बन रही या इनकेस बन भी रहा हो पर आपके दिमाग में उस वक्त आइडिया नहीं आ रहा है, तो आपके पास सबसे अच्छा तरीका है श्रीधर आचार्य मेथड। श्रीधर आचार्य मेथड क्या कहेगी सर, वो कहेगा कि सर आप सीधे सीधे निकालो m की वैल्यू कितना, m की वैल्यू आप कहोगे माइनस बी यानी कितना minus five plus minus under root over b square, b square यानी फाइव का square twenty five minus four a c, माइनस फोर ए सी मतलब मतलब माइनस माइनस तो ये प्लस, सुन रहे हो क्या? फोर इंटू फोर कितना? सिक्सटीन, सिक्सटीन का एट टाइम्स। अब देखो सुनना, सिक्सटीन का टेन टाइम्स कितना होता है? वन सिक्सटी, सिक्सटीन का डबल कितना होता है? थर्टी टू। वन सिक्सटी में से थर्टी टू सब्ट्रैक्ट करना है, वन सिक्सटी में से थर्टी सब्ट्रैक्ट किया तो वन थर्टी, टू और सब्ट्रैक्ट किया तो कितना? वन ट्वेंटी एट। कोई तकलीफ तो नहीं। तो कितना आ जाएगा? Twenty five plus of course one twenty eight divided by two A, so that's four into two eight. तो चीज़ें कुछ ऐसी निकल कर आ रही है, जो भी है वो आपके सामने है, है ना। तो सर यहाँ से आप एम की दो वैल्यूज निकालोगे, कौन कौन सी? सर ये हो जाएगा minus five plus minus under root over. Sir one twenty eight में ट्वेंटी फाइव ऐड करना है, तो वन ट्वेंटी एट में अगर ट्वेंटी ऐड किया तो one thirty eight, one forty eight, one forty eight में फाइव ऐड किया, वन फोर्टी एट में फाइव ऐड किया तो वन फिफ्टी थ्री। और 153 को आप आराम से बैठ के फैक्टराइज करिएगा, मैं तो नहीं कर रहा हूँ, बस ये मेरे पास m की दो वैल्यूज आ गई हैं। हाँ I understand थोड़ा ट्रिकी आया है, ऑल दो एग्जामिनेशन हॉल में इतने ट्रिकी नंबर्स आपको नहीं देंगे ताकि ऐसी कैलकुलेशन बने, बट अभी फिलहाल बन गई है तो हम इसे वर्कआउट करते हैं। ये आपका m आ चुका है और m की जब आप वैल्यूज रखेंगे कहाँ, यहाँ या रादर यहाँ, जहाँ भी आपको ठीक लगे, उससे आपकी दो इक्वेशंस बन जाएंगी, क्योंकि आप एक, एक बार प्लस साइन यूज करेंगे, एक बार माइनस साइन, और वही दोनों इक्वेशंस इन दोनों टेंजेंट्स की होंगी। I think एक बड़ा ही बेसिक सा सिंपल सा सॉर्टेड सा एप्लीकेशन है। इससे पहले वाले लेक्चर में जहां हमने बात की थी कि अगर स्लोप दे दी जाए तो इक्वेशन कैसे निकालते हैं, इस बार हमने बात की कि अगर वो पॉइंट दे दिया जाए तो स्लोप निकाल कर कैसे हम वो इक्वेशंस लिखते हैं। कोई परेशानी, कोई डाउट स्टूडेंट्स, एक बेहतरीन सा बेसिक सा सिंपल सा सॉर्टेड सा आइडिया है। हमेशा मेरा एम्फेसिस रहेगा आपको ये सिखाने पर कि आप इनकी ना मैकेनिज्म समझिए, आप वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर समझिए कि चीज़ें कैसे फ्लो हो रही हैं, और आप आसानी से चीज़ें वर्कआउट कर लेंगे। कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है। I think चीज़ें आसानी से समझ आ रही हैं। आप और प्रैक्टिस अगर चाहें तो करिएगा, बट मेरे ख्याल से इस टॉपिक पर इतना काफ़ी है। ये छोटे-छोटे हम सारे टॉपिक्स अभी कवर करने वाले हैं। मतलब टेंजेंट्स के जो अलग-अलग सिनेरियोज में मैं बात करना चाह रहा हूँ ना आपसे कि देखो अगर स्लोप दी हो तो क्या करना है, पॉइंट दिया हो तो क्या करना है, कॉर्ड के थ्रू क्या करना है, पेयर ऑफ टेंजेंट्स कैसे निकालेंगे, हर एक बात हम आने वाले इन लेक्चर्स के दौरान करेंगे और ग्रेजुअली हम नॉर्मल पर शिफ्ट होंगे कि इस नॉर्मल कैसे निकालना। मेरा यकीन करिए नॉर्मल और आसान है। नॉर्मल तो आप फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में निकाल दो कि सर नॉर्मल ये रहा, ऐसे आप कहो। तो ये सारी चीज़ें हम कहाँ से कर रहे हैं स्टूडेंट, cengage maths की जो आपकी बुक है जो कि IIT JEE mains और एडवांस की आपको तैयारी करवा रही है। हम बहुत डिटेल में इस बुक को कर रहे हैं, हम हर एक चैप्टर के हर एक कंसेप्ट को सीख रहे हैं और बेशक हम हर कंसेप्ट के मतलब इलस्ट्रेशन और एग्जाम्पल्स को कर रहे हैं और एक्सरसाइजेस के भी क्वेश्चंस कर रहे हैं। और हर चैप्टर के एंड में जो आपको jee advanced में आए हुए प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन हैं हम उन्हें भी सॉल्व कर रहे हैं ताकि आपकी एक बेहतरीन सी अंडरस्टैंडिंग हम डेवलप करवा पाएँ इस particular you know IIT JEE mains और एडवांस के मैथमेटिक्स सब्जेक्ट को लेकर।
और स्टूडेंट्स क्या ये प्लेलिस्ट आप आराम से सेव करके रख लीजिएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस प्लेलिस्ट का लिंक दिख जाएगा, Cengage mathematics for IIT JEE mains and advance. ये सब कुछ हम आपके लिए कर रहे हैं एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। आपसे कोई भी सब्सक्रिप्शन लेने को नहीं कह रहे हैं, कोई हिडन कॉस्ट नहीं है इसके दौरान। आपसे कभी भी कोई ऐसा नहीं होने वाला है कि कोई ट्रायल वर्जन है फिर कोई पेड वर्जन है जिसे अनलॉक करने के लिए आपको कुछ और फीचर्स के लिए कुछ पेमेंट करना होगा, नहीं, ऐसा नहीं है। हमारे नोट्स, पीडीएफ्स या ई बुक्स के लिए आप हमारी टीम से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। एक गेट नोट्स लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिखाई देगा, वहां क्लिक करके। बस एक छोटा सा काम करिए स्टूडेंट्स कि हम चाहेंगे कि आप इन वीडियोस को और भी स्टूडेंट्स तक पहुंचाएं। चूंकि एक free of cost quality online education platform है, हम चाहेंगे कि आप इसे और भी लोगों तक पहुंचाएं ताकि वो भी इससे बेनिफिट हो सकें, इसे अवेल कर पाएं और अपनी IIT JEE mains और एडवांस की तैयारी को इस तरीके से क्वालिटी एजुकेशन के मैनर में कंटिन्यू कर पाएं फ्री ऑफ कॉस्ट। आप अपनी पढ़ाई अच्छे से जारी रखें, अच्छे से नोट्स बनाएं, अच्छे से चीज़ें पढ़िए, क्वेश्चंस खुद से प्रैक्टिस करिए, बस यही इस तैयारी का पूरा क्रक्स है। विद that students, मेरे ख्याल से आज के लिए इतना काफ़ी है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much.